इस वक्त की बड़ी कबर का रुख करते हैं जानी राजगाज की बाती राइसिंग राजिसान समिट की तैयारियां शुरू सीता पुरामी प्रोग्राम सल जेई सीसी पर पहुंचे आला अफसर मुक्य सचिव और डीजीपी साइथ प्रशासन और पॉलिस के आला अफसर मौझूद है 9 से 11 दिसम्बर के सभी कारक्रमों पर विस्तरी चर्चा की है प्रधान मंत्री कोडेकर सुरक्षा इंतिजामों की समिक्षा भी जारिया प्रशासन और पॉलिस के आला अफसर मौझूद है और 9 से 11 दिसम्बर के सभी कारक्रमों पर विस्तरी चर्चा की जारी है प्यम को डेकर सुरक्षा इंतिजामों की समिक्षा भी इस दोरान जारिया और आइसिंग राजिसां समिट की तैयारिया शुरू हो गई हैं दिसम्बर में ये समिट होनी है सितापुरा में प्रोग्राम सल जेई सीसी पर आला अफसर पहुंचे हैं मुक्य सचिव और डीजी पिसाइट प्रशासन और पॉलिस की आला अफसर मौझूद हैं नों से ग्यारा दिसमबर के सभी कारक्रमों पर विस्रित चर्चा की जारी है और पीम को लिकर सुरक्षा इंतिजामों की समिक्षा भी की जारी है राइसिंग राजिसान समिट की तयारी शुरू क्योंकि जिस सरीके से राजिसान में निवेश को लाया जा रहा है विदेशों से भी निवेशकों को प्रोसाहित किया गया है इसको जिला सर पर अभियान के तोर पर चलाया गया और जिला सर से भी राइसिंग राजिसान के अंदर इन्वेस्टमेंट को लाया जा रहा है अलग-अलग सेक्टर्स को प्रोवसाहित किया जा रहा है एक बहतरीन इन्वेस्टमेंट समिट राजिसान में होने वाला है और उसी कोड़े कर तयारियां शुरू सीतापुरा में प्रोग्राम सल जेई चर्चा की जा रही है पीम कोडे का सुरक्षा इंतर्जामों की समिक्षा भी जा रही है और जो मिटिंग के नौट्स है वो भी हम आपको दिखा रहे हैं सबसे पहले फॉर्स्टेंड या आपको दिखा रहा है सिधापुरा में प्रोग्राम साल जे सीसी पर आलापसर क्योंकि ना सिर्फ बड़े-बड़े मिनिस्टर्स होंगे प्रधान मंत्री होंगे विदेशों से निवेश होंगे बड़े-बड़े उद्योग पत्री होंगे निवेशक होंगे तो पूरे देश के साथ विदेशी नजर भी इस सम्मिट पर बनी होगी और इसलिए ना सिर् प्रदान मंतरी की सुरक्षा की इंतिजामों को लेकर भी समिक्षा की गई है राजिसंग राजिसान समिट की तयारियां शुरू और जिस सरीके से ये ववसाएं की जारिये हैं हम मानकर चल रहे एक बहत्वीन समिट होने वाली है मेरे सेहोगी जियाओदीन जुरगे है जियाओदीन जरा बताईएं किस किस पॉइंट को हाईलाइट किया गया और क्या कुछ अभी तक हुआ है देखिटरा की राजिसान जो समिट होने वाली है समिट की तैयारियों को लेकर सरकार पिछिए और जो जावाम जौदीकारी थे काफी समय से परियास रचते चुकि अब उन तैयारियों को अंतिम रूप देने का समय आ चुका है इसी को लेकर जो मुखे सची हों है सुद्धान शिपंद उनके नेतरते के अंदर आज जाई सीसी का दोरा किया जाएगा बेठक भी ले जाएगी और बेठक के अंदर तमाम वो बिंदू उनसे पर चर्चा की जाएगी चुकि इसके अंदर पुलिस महानी देशा की इंटलिजेंस है अतिरिक्ति मुखे सची ग्रेव विबाग है कमिशनेट के कमिशनर है और परमुख सची विबाग और कलेक्टेड और समाम जो परतिमिदी हैं कि बारा से तेरा जो विबागों के जो परतिमिदी नहीं जाजिकारी हैं वो इसके अंदर मौदू रहेंगे चुकि इसका समका एहमी मक्साद है जिस सरह समिट का आयोजन किया जाना है उसको बेहतर बनाया जासके और बेहतर तालमेल और समनवे के साथ इसका अंसपल कि इसके अंदर शामिल होंगर किसी तरह कि उनके सुरक्षा को लेकर और वेवस्ता के अंदर कोई परिशानी नहों उसको लेकर ये पूरी बैठक और दोरे का एजन्ट किया जा रहा है कितने विदेशी महवान आएंगे कितने काबिनेट मिनिस्टरस आएंगे बाकी कितने मुख्य मंतरी इसका हिसा हो सकते हैं और देश के कौन-कौन से उद्योग पती इसमें शामिल होने वाले है देखेगा कि चुकि अब तक ये साफ नहीं हो पाया कि चीज़ देश से कौन-कौन से परतिनीदी आएंगे चुकि तमाम जो देश हैं चाहे वो जर्मनी हो और कोरिया हो फिर साओधी अरब हो फिर दुबई हो अलग अलग डेशियों के अंदर मन्तरी कर रहे हैं और सबको इनवाइट कर रहे हैं सम्ट के अंदर पार्टनर बढ़ने क्या मंतरि कर रहए है और कई उद्योपतियों से मुलाखाट होगी है डेलिगेट से मुलाफ़ा तो यह लेकिन अरग की अधिकारिक तोर के ओपर अभी तक यह साफ नहीं उपाएगी कि इतने इसके अंदर डेलिगेट सामील होंगे कितने उद्योग पती शामील होंगे कौन कौन से उसके मंत्री शामिल होंगे फिराल चुकी उसके वो बात का वीशे है फिलाल अभी प्राइरंबी तोर के ओपर जो भी तमाम जो अथिती इसके अंदर आएंगे उनको लेकर किस तरह कि यहां पर तैयारी की जाएगी कैसे कैसी विवस्ता रहेगी को बी आई पी को किस जो पदी को किस होटल के अंदर ठहराना है क्या उनके सुरक्षे के अंदर कौन कों से प्रोटोकॉल के अंदर कौन अधिकारी मौजूद रहेंगे और किसी तरह कि प्रवस्ता नहों उसके लिए क्या रूट रहेगा उस तमाम को लेकर आज ये बेटा को ये दोरे का अंदर ये दोरा है उसके अंदर जो पुलिस के जो डीजी पी हैं और तमाम इंटिलिजेंस के अधिकारी हैं जिला कलेक्टर हैं और मजिस्ट्रेड हैं ड्यूटी मजिस्ट्रेड हैं और अलग अलग डिपार्टमेंट के जो अधिकारी जो इसके अंदर इन्वे समिट के अ और उसकी यही जिम्मेदारी दी गई थी कि सबको एक-एक के डेलिगेट को एक-एक कंट्री को रिपर्जेंट करना है के लिए जे-ई-सी-सी में आवश्यक व्यवस्था मेरे सयोगी डॉक्र रितराज भी जुड़ गया है रितराज जी जरा बताईए इस मिटिंग के बाद कि सरीके से सबी को जिम्मेदारियों को सौंपा जाएगा क्योंकि लगबग एक महीना ही बचाया आज का जो दोरा है वो पूरी तरह से स्ट्रक्षा व्यवस्था पर जादा प्रोकस है और इस पर एंट्री गेट में कैसे व्यवस्था रहेगी कैसे एंट्री होगी रिफार्टी जडी बांडाल लगाय जाने हैं या कुछ शोकेस करना है विभागों को अपनी-पनी तयारी है उसको लेकर तो फैर कैसे शोकेस होगा अग्विशन स्थल कहां होगा कहां मैं कन्वेंशन ओगा कि सत्र कैसे होंगे, के बारे जो सत्र होंगे, वो कैसे होंगे, और उन सत्रों में राजिस्थान का रिप्रेजेंटेशन कैसे होगा, कि राजिस्थान के संसादन कितने दे पाएंगे, जिससे की निवेशक आकशित हो, दूसरा, चूंकि इसमें ज्यादा तर बीवी आईपी तो तीन दिन तक पूरा मजमा लगा रहेगा तो कैसे ट्रैफिक की व्यवस्ता होगी और कैसे जो पाहन है उनकी पार्किंग और निकासी की व्यवस्ता हो पाएगी इन तमाम बातों को यहां पर देखा जा रहा है और साथ ही साथ मुखी सची उने ने तुकि टीजीपी के तैन पहले से पाहर लगा जाता है और उस फौ्य चोबन पहले से कर ली जाए अजया ज़िरूरी ओता लगाया जाता है और पर्टो कोव निर्दारिस किया जाता है और उस पोडोग्र के साथ-साथ गाड़िय आठे की झातिए है जिलति थी है यह जो नो तो कितना वहाँ पर जाबता पहले से होगा और कैसे उनको कारिकम स्थल तक लाया जाएगा और उसके बाद जब कारिकम समाप्त हो जाएगा तो कैसे पूरी प्रोटोकोल की व्युस्ता हो रहेगी इन तमान बादो को जाते लेकिन जो मैं देख रहा हूं जो मिटिंग नौट क्योंकि पुलिस महान निदेशक राजिसान सरकार, पुलिस महान निदेशक इंटेलिजेंस, अद्रेक्त मुक्य सचिव ग्रेविभाग, इसके अलावा पुलिस आयुक्त राजिसान सरकार, प्रमुप सचिव अध्योग अमवानिजे, कलेक्टर और जिला मजिस्टेट, मैन ना सिर्फ ती सुरक्षा मेवस्ता का होता है बल कि कई भी इवेज़ दे हो। तो उस गटी वीदी से इर्द गिर्थ सारे जिसमे ट्राफिक भी एक पहलू है। जुधर येंी ना साथ पlightने क्तिक पेलू में भी एक पहलू जो ट्राफिक का है वो जुडः रहता है। साथी एक और बात इसमें खास्वोर पर ये है कि इस तरह के सत्रों के आयलजन होंगे, उस सत्रों के आयलजन में जैसे एक सत्र समाप्त हुआ तो दूसरे सत्र की तैयारी शुरू करते हुए जो महमान है, सम्बंदित महमान का एंट्रे एग्जिट कैसे हो क्योंकि जरूरी न प्राफिक की इसनी विकट नहीं हो ताती साथ आम जन को भी वहां पर तकलिफ नहीं हो चूंकि वैसे तो सिसापुरा जो इलाका है वो थोड़ा सा मुख शेहर से अलग अच्के जो जो जेही सिती का पूरक शेतर है वो अलग है और इक शेख की पूरी व्यू रचना की जई है कि वहां पर इस तरह के इवेंट हो सकते हैं अच्छी तरहीं से हो सकते हैं क्यूंकि जो ट्राफिक शेहर का ट्राफिक वहाँ नहीं देखने को मिलेंगी जादा तर सम्मावना यही है कि बाहर की बार ट्रैफिक और जहां तक फिर पुलिस तुरक्षा व्यवस्ता की बात है तो वो किस तरह से रहेगी वहाँ पर यह भी पूरा मामला देखा जाला है इसलिए सबसे बहतरीन व्यवस्ता होगी इसमें कोई शक्षुबा हो ही नहीं सकती